पाठ अठारा क्रिकेट क्रिकेट एक लोगप्रिये खेल है यहाँ खेल बड़ा ही रोचक एवं रोमांचकारी होता है जहां एक और स्टेडियम में इसे देखने के लिए लोगों की भीड उमर पड़ती है वहीं दूसरी और टीवी पर भी इसका सीधा परसारन देखने वालों की कमी नहीं होती है क्रिकेट का खेल एक विशाल मैदान में खेला जाता है इस खेल को दो टीम खेलती है प्रतेक टीम में 11-11 खिलाड़ी होते है इसमें पहले एक टीम बल्ले बाजी करती है और दूसरी शेत्र रक्षन फिर शेत्र रक्षन करने वाली टीम बल्ले बाजी करती है और बल्ले बाजी करने वाली टीम क्षेत्र रक्षन करती है बल्ले बाजी करने वाली टीम के दो बल्ले बाज अपने अपने बल्ले लेकर मैदान में आते हैं और स्टम के सामने खड़े हो जाते हैं खेतर रक्षन करने वाली टीम के सभी खिलाडी मैदान के चारो तरफ खड़े हो जाते हैं ताकि वे गेंद को रोक सके एक खिलाडी स्टम के पीछे कड़ा हो जाता है, इसे विकेट कीपर कहते हैं, यह गेंद को पीछे जाने से रोकता है एक खिलाडी बल्ले बाज को गेंद फेकता है, इसे बॉलर या गेंद बाज कहते हैं गेंद बाज द्वारा फेकी गई गेंद पर बल्ले बाज अपने बल्ले से परहार करता है शेतर रक्षक गेंद को पकड़ने के लिए दोड़ते हैं और बल्ले बाज पिछ यानि मेदान के बीचो बीच बनी खेल पट्टी का के दूसरे सीरे की और दोड़ते हैं दूसरे सिरे पर पहुँचते ही गेंद पर प्रहार करने वाले बल्लेबास को एक रन मिल जाता है। यदि बल्लेबास पिच के बीच में ही हो और शेतर रक्षक गेंद को उठा कर स्टंप में मार दे तो बल्लेबास रन आउट हो जाता है और मैदान से बाहर चला जाता है। इसे चौका कहते हैं कभी-कभी ऐसा भी होता है कि गेंद बिना जमीन को चुए सीमा रेखा से बाहर जाकर गिरती है तब बल्लेबास को छे रन मिलते हैं इसे चक्का कहते हैं यदि गेंद बल्ले से लगकर उछल जाए और धर्ती पर गिरने से पहले ही कोई शेतर रक्षक उसे लपक ले तो बल्लेबास कैच आउट हो जाता है यदि बल्लेबास का पैर स्टम के सामने है और गेंद उसके पैर पर गुटनों से नीचे आकर लगे तो वह आउट घोशित किया जाता है इसे लेक बिफोर विकेट कहते हैं यदि गेंद सीधे ही स्टम से जाकर टकराए और स्टम से उपर रखी हुई गिल्लिया गिर जाए तो भी खिलाडी आउट हो जाता है यदि बल्लेबास गेंद को मारने के लिए आगे निकल जाए पर गेंद बल्ले पर नया कर विकेट कीपर के हातों में चली जाए और वह बल्लेबास को अपनी जगाए यानि क्रीज में लोटने से पूर्व उसे स्टम पर मार दे तो भी बल्लेबास आउट हो जाता है इसे स्टम आउट कहते हैं इस तरह जब बल्लेबास करने वाली टीम के सभी खिलाड़ी आउट हो जाते हैं तो पूरी टीम आउट घोशित की जाती है उसके बाद शेत्र रक्षन करने वाली टीम बल्लेबासी करती है और बल्लेबासी टीम द्वारा बनाये गए रनों का पीछा करती है दोनों टीमों में से जिस टीम के रन सरवादिक होते हैं वही विजई टीम होती है